शामाने वर्ग या सामाने तरीके से चुनाओं का अध्यान करते हुए हम 1980 के उस पादान पे पहुँचे जब हमने जाना कि किस प्रकार बदलते हुए समी करण में एक नया गुठ सामने आता है बड़ा प्रभावशाली और संभतव जिसकी संख्या सबसे ज़्यादा OBC बैकवर्ड क्लासिक पिछड़ा वर्ग और फिर अन्य पिछड़ा वर्ग और उनके उदै को समझते हुए हमने ये भी देखा कि भारती राजनीति को किस प्रकार ये प्रभावित करते हैं भारती समाज का एक और ऐसा पहलू है एक और ऐसा अंग है जो भारती राजनीति को समझता उतना ही प्रभावित करने की ख्यमता रखता है जतना की पिछड़ा वर्ग और वह है सामाजिक रूप से कमजोर वर्गों का वर्ग सामाजिक रूप से कमजोर वर्गों का सोशली वीक सामाजिक दिश्टिसे जो कमजोर हैं तो अब इस अध्याय में इस अध्याय के इस हिससे में अब हम समझने की कोशिश करेंगे कि सामाजिक रूप से कमजोर वर्गों का राजनीतिक सशक्ति करण कैसे हुआ हमने पिछड़ा वर्ग के राजनीतिक सशक्ति करण का अध्यान कर लिया अब हम जानने की कोशिश करेंगे कि पिछड़ा वर्ग के अलावा समाज का एक ऐसा कमजोर वर्ग भी है जिसे हम कमज जोर वर्ग कहते हैं और उसके राजनीतिक सशक्ति करण की बात करेंगे जानने की कोशिश करेंगे कि कैसे यिस वर्ग को राजनीतिक ताकत मिली या कहां से मिली इसकी शुरुआत भी 1980 के आसपासी होती हैं इसी दशक्त में निम्न वर्ग के राजनीतिक संगठनों का उदै होता है हमने दलित पैंथर्स का जिक्र किया, बामसेफ का जिक्र किया, बसपा का जिक्र किया और कुछ अन्य दलों का भी जिक्र पूर में किया है कुछ इनी दलों के बारे में इनी के उद्भों के बारे में हम तोड़ा गहराई से समझेंगे 1978 में BAMSIF Backward Minority Community Employees Federation इसका गठन होता है और इसका गठन कौन करते हैं कांसी राम ये BAMSIF क्या था एक लाइन में दी बोलें तो ये सरकारी कर्मचारियों का था और साधारन ट्रेड यूनियन नहीं था ये संगठन बहुजन था बहुजन से तादपर है अनुसूची जाती इसमें थी के सदस्य थे अनुसूची जन जाती के सदस्य थे अन्य पिछड़ा वर्गे के सदस्य थे और अल्पसंख्यक थे अनुसूची जाती अनुसूची जन जाती अन्य पिछड़ा वर्ग और अल्प संख्या चार लोग इसमें थे चार लोगों का ये एक कांगलो मरेट एक जुन्ड था चमुदाय बनाया जिसे हम कह सकते हैं जिसे कहा गया बहुजन और यहीं से बहुजन समाज पार्टी का उदा होता है ये लोग राजनीचिक सत्ता की जबर्दस्त तरफदारी करते हैं और इसी तरफदारी का राजनीचिक सत्ता की तक पहुँचने की ललक इनके अंदर इतनी तीवर थी कि बहुजन समाज पार्टी का उद्य होता है श्री कांशी राम की अगुआई में बहुजन समाज पार्टी अपने शुरू के दौर में एक बड़ी छोटी पार्टी रही और इसका जो खेतर था दारा था वो पंजाब, हर्याना और उत्तर प्रदेश और वह भी सामाजिक रूप से कमजोर तबके के लिए सामाजिक रूप से कमजोर वर्ग के मतदाताओं के लेकिन 1989 नब्बे आते आते ये पार्टी काफी फैल जाती है, ये पार्टी काफी गहरा प्रभाव छोड़ने लगती है, 1989 नब्बे के चनाओं में इस पार्टी को सफलता मिलती है, और आजाद भारत में ये पहली बार होता है, जब कोई राजनेतिक दल मुक्षितया सामाजिक रूप से कमजोर वर्ग के बूते पर सफलता हासिल करता है, राजनेतिक सफलता हासिल करता है, किन के बल पर? कमजोर वर्ग के मतों के बल पर, और जब ऐसा होता है, और यह बात लोगों को तक फैलती है, तब निम्न वर्ग जागता है, और महसूस करता है, हम इतने सक्षम हैं, कि हम सत्ता बना सकते हैं, सत्ता बिगाड सकते हैं, ये बहुत अहम ये बहुत महत्पूर्ण टर्निंग पॉइंट है बहुत बड़ा मील का पत्थर है निम नुवर्ग या समाज के कमजोर वर्गों के उत्थान में तो अब हम समाज के कमजोर वर्गों के उत्थान की चर्चा करते हैं तो हम समाज नित्या उनिस्वी शताबदी में पहुँच जाते हैं जब जोती बाफुले राजराम और अन्य लोगों ने समाज में सामाजिक चेतना जगाने के लिए बहुत सारे प्रयास किये थे उसी के तहट हम देखते हैं कि धीरे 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 ये निम्न वर्ग के लोग थोड़ा ज़्यादा शिक्षित होने लगते हैं सजग होने लगते हैं फिर भीम राव अंबेट कर जिकाना होता है और कुछ अन्य लोगों का आना होता है जो इस वर्ग की वकालत करते हैं इस वर्ग की पैरवी करते हैं और उसी के तहट 1980 आते आते कांशी राम के द्वारा बामसेफ और फिर बहुजन समाज पार्टी ये निम्न वर्ग के तबके का चर्मुत कर्ष था राजनीतिक व्यवस्था में जब ये लोग सफलता पाते हैं अपने ही वर्ग के मतों के बल पर दरसल कांशी राम के नित्र में बस अपा ने अपने संगठन की बुनियाद केंदरी नीतियों पर रखी थी बहुजन यानि अनुसूचिज जाती अनुसूचिज जन जाती अन्ने पिछला वर्ग और अल्प संख्या की इनको यदि मिलाए जाये तो उन्होंने देखा था कि देश की आबादी में इनकी संख्या सबसे ज़्यादा हो जाती है और संख्या के लिहाज से ये एक मजबूत राजनीतिक ताकत बन सकते हैं इस बात की पूरी समझ श्री कांशी राम को थी उनको ये महसूस था कि इतनी बड़ी संख्या जो है जो सबसे बड़ी है तो एक ताकत राजनीतिक ताकत के रूप में ने क्यों न बनाया जाया बहस्पा के आत्म विश्वास को इतत्थ से बहुत बड़ा बल मिला था कि इन चारों के मिलने से हम एक सबसे बड़ा सामाजिक गुट बना सकते हैं इसके बाद बहस्पा राज्ज में विशेशकर उत्तर प्रदेश की राजनीति में एक बड़ी ताकत के रूप में भरती है और एक से ज़्यादा बार वहाँ वो सरकार बनाने में सक्षम होती है यदि हम बहस्पा के मतदाताओं की बात करें तो इसमें कोई दो मत नहीं की इसके मतदाताओं का सबसे बड़ा वर्ग या इसके सबसे बड़े समर्थक सबसे ज़्यादा समर्थक सामाजिक रूप से कमजोर वर्ग के मतदाता थे सामाजिक रूप से कमजोर वर्ग के मतदाता ये इनका सबसे बड़ा वर्ग था लेकिन अब इसने समाज के विभिन वर्गों में समय के साथ साथ अपनी पैठ बना ली है अब ये मत्र निम्न वर्ग तक ही सीमित नहीं रह गया है अब ये अपना जनाधार बढ़ा रहा है अब अन्य जातियों के अंदर भी इसने अपनी पहुँच बनाई है भारत के कई हिस्सों में समाजिक रूप से कमजोर वर्ग के राजनीतिक और अन्य पिछड़ा वर्ग की राजनीति ने स्वतन्त रूप ले लिया है और इन दोनों के बीच अक्सर प्रतिस परधा चलती रहती है किन दोनों के बीच समाजिक रूप से कमजोर वर्ग बनाम अन्य पिछड़ा वर्ग समाजिक रूप से कमजोर वर्ग इनकी संख्या सबसे ज़्यादा है उसके बाद अन्य पिछड़ा वर्ग और फिर बाकी तो इस प्रकार इन दोनों के बीच में एक तरीके से प्रति दुन्दिता अन्य राज्यों में भी चल रही है और जैसे जैसे इन आकड़ों की सच्चाई लोंगों तक पहुंच रही है ये दोनों समाज के वर्ग अपनी अपनी ताकत को समझ रहे हैं उसकी अहमियत को समझ रहे हैं राजनीतिक अहमियत को और उसको भुनाने की कोशिश कर रहे हैं ये हुई संक्षिप्त में सामाजिक रूप से कमजोर वर्ग की बात अब इसके संस्थापक के बारे में थोड़ा सा जान ले श्री कांशी राम के बारे में उनकी प्रिष्ट भूमी क्या थी जिन्होंने इस दलित वर्ग को राजनीतिक स्थर पर उस जगा पहुँचा दिया जहां वे स्वयम एक फोर्स बन के उभरे हैं जहां उन्होंने स्वयम अपने दलितों के या शोशित वर्ग के कमजोर वर्ग के लोंगों के आधार पर ही सत्ता में काबिज होने के शमता पाई है और एक बार नहीं बलकि कई बार कांशी राम 1934 से 2006 इनका जीवन काल बहुजन समाज पार्टी के सशक्तिकरण का प्रतिपादक और बहुजन समाज पार्टी के संस्थापक दोनों के लिए श्रे इनको जाता है सशक्तिकरण के लिए भी और एक राजनीतिक दल के संस्थापक के रूप में भी श्रीकांशी राम को लोग जानते हैं सामाजिक और राजनीतिक कारे के लिए केंदर सरकार की नौकरी से इस्तिफा दिया इनकी राजनीति में आने की ऐसी कोई मंशा नहीं थी पर पूना में जहां पर वो अंतिम बार पदस्त थे सरकारी नौकरी में वहां के कुछ घटना करम ने उसका रियाले के कुछ घटना करम ने उनको विवश किया कि वो इस्तीफा दे और कमजोर वरगों के उत्थान के लिए सामने आए इस पकार वो सरकारी नौकरी से क्लास वन आफिसर के नौकरी से स्तीफा देते हैं बाम सेफ की स्थापना करते हैं फिर डियस फोर की बनाते हैं और अंत में 1984 में बहुजन समाज पार्टी की स्थापना होती है 1984 वही वर्ष जब इंद्रा गांदी के हत्या हुई थी एक आप याज रखने के लिए धान में रख सकते हैं बड़े कुशल रणनीती कार माने जाते थे अपने समय में और इस बात की अहमियत को लोगों तक सबसे पहले पहुँचाने का श्रे इनी को जाता है जिसमें उन्होंने कहा था कि यदि ये तीन चार वर्ग अनुसूची जाती जन जाती अन्य पिछड़ा वर्ग और अल्प संक्या के यदि साथ हाते हैं तो बहुत ताकतवर बनेंगे इस बात की अहमियत लोगों तक पहुँचाने का माद़ा इनी में था और इन्होंने ही सफल रूप से इसका प्रयाज भी किया और इसमें सफल भी हुए इसलिए वे एक बहुत कुशल कुशाग्र रणिनीती कार के रूप में जाने गए अपनी राजनीतिक सत्ता को समाजिक समानता का अधार मानते थे उनका कहना था कि सत्ता में आना इसलिए जरूरी है ताकि हमें भी समाज में उसी सतर पर देखा जाये जिस तर पर अन्य लोग है और बिना राजनीतिक सत्ता में आए समाज ऐसा मौका देता नहीं समाज दलित वर्गों के लिए ऐसा प्रयास नहीं करता कि वह स्वैम उन्हें उपर उठाए इसके लिए दलित वर्गों को स्वैम प्रयास करना पड़ेगा इसके लिए इन चार वर्ग के लोगों को एक जुट होकर स्वैम प्रयास करना पड़ेगा और राजनीतिक सत्ता को पाना पड़ेगा ऐसी इनकी सोच थी उत्तर भारत के राज्यों में सामाजिक रूप से कमजोर वर्गों की राजनीति के लिए इन्होंने बहुत काम किया और एक सक्षम संगठन करता के रूप में श्रीक कांशी राम जाने गए इनका निजन सन 2006 में हुआ राजनीति के बात करें तो भारत में राजनीति के साथ एक पहलू और जड़ा हुआ है वर्ग आधारित राजनीति जाती आधारित राजनीति गटभंदन की राजनीति मुद्दों की राजनीति ज्यक्ति आधारित राजनीति ये सभी दौर भारत में देखे जा चुके हैं भारत की राजनीति में गर सत्तर वर्षों में लेकिन इसके साथ साथ एक अन्य तरह की राजनीति कम और बेश कई बार हमारे इस समाज में दिखाई देती है सामप्रदाइक्ता, कम्यूनालिजम सामप्रदाइक्ता की राजनीती का उबाल पंथ निर्पेश्टा और लोकतंत्र को नहीं चुनौती सामप्रदाइक राजनीती बनाम लोकतंत्र ये संक्षिप्त में इस विश्य का मुद्दा है सामप्रदाइक राजनीती से क्या ताथ परे है सामप्रदाइक्ता का अर्थ क्या है धर्म के आधार पर यदि कुछ किया जाए तो हम उसे सामप्रदाइक्ता का प्रभाव कहते है धर्म आधारित सन नब्बे के दशक में ये सामप्रदाइकता की राजनीती सामने आती है तन असी के दशक में आप देखते हैं कि कैसे श्री कांशी राम अलप संख्यक समदाए धार्मिक रूप से अलप संख्यक समदाए अर्थास मुसलिम लोगं को अपनी पक्ष में करने का प्रयास करती है और जब ऐसा होता है तो अन्य राजनीतिक दलों की चेतना जाकती है और वे इन अलप संख्यकों को एक सक्षम वोट बैंक के रूप में देखते हैं इस तरह वोट बैंक के रूप में इनको देखे जाने से और एक मजबूत वोट बैंक के रूप में देखे जाने की परणिती इस बात में होती है कि इनको अपने पक्ष में करने के लिए जो राजनिती की जाती है वह सामप्रदाइकता का रूप ले लेती है धार्मिक जगणों का रूप ले लेती है ये प्रवरित्ती जो है 1990 के बाद इसी लिए शुरू होती है विशेशकर सामप्रदाइकता की राजनिती का उच्छाल इसी काल में होता है क्योंकि इसी काल में अल्प संख्याक बहुत एक जुट होकर सामने आते हैं और इस उबाल का परणाम यह है कि लोगतंत्र और पंथ निर्पेक्षता जो भारत की नीती है धर्म निर्पेक्षता उसको एक बहुत बड़ी चुनोती मिलती है सरकार किसका पक्ष ले यदि सरकार निश्पक्ष होकर किसी एक धर्म समुदाय के लिए कारे करेगी तो दूसरा पक्ष उसे सामप्रदाइक रूप देने का कोशिश करेगा चाहे भले ही सरकार की अपनी सोच है कि वह जो कारे कर रही है वह निश्पक्ष होकर कर रही है दिश्पक्ष होकर करने पर भी किसी न किसी का पक्ष तो लिया जाएगा ऐसी स्थित में दूसरा पक्ष जो है वह से सामप्रदाइक रूप देता है और इस पकार ये एक बहुत बड़ी चुनोती बन जाती है वैसे तो हम देखें तो भारत में आजादी से पहले भी सामप्रदाइक ता का विष्ट जो है काफी फैल चुका था भारत की राजनीती में सामप्रदाइक ता का तत्व विद्दिमान ही नहीं था बलकि गहरे घाओ छोड़ रहा था धार्मिक आधार पर 1947 में देश का विभाजन होता है यह सामप्रदाइक ता का ही तो परणाम है इस विभाजन से सामप्रदाइक भावनाएं जो हैं वो और मजबूत हो गई लोगों का सामप्रदाइक ता पर और विश्वास बढ़ गया क्योंकि उन्होंने देखा कि धार्मिक आधार पर हम यदि देश का विभाजन कर सकते हैं तो बाकी मुद्दे तो छोटे हैं उन्हें भी धार्मिक रंग दे कर पाया जा सकता है विश्लेशिकों का अनुमान था कि जैसे जैसे भारत में लोक तंत की जड़ें मजबूत होंगी गहरी होंगी सामप्रदाइक ता वैसे वैसे कमजोर होती जाएगी ऐसा विश्लेशिकों का कहना था लेकिन नब्बे के दशक में यह अनुमान गलत निकला नबे के दशक की घटनाओं ने इस उमीद को गलत थाबित कर दिया इसमें एक शाहबानो का मामला था बाबरी मस्जिद के विद्धवन्स का मामला था गुजराद के दंगे की घटनाएं थी जिसने भारत में सांपरदाइकता की राजनीती को एक नया जामा पहना दिया एक नया चेहरा दे दिया इन तीन घटनाओं का हम थोड़ा अलग से जिक्र करेंगे संक्षिप्त में शाह बानो बाबरी मस्जिद और गुजराद के दंगे लेकिन फिलहाल आप जान लें कि ये तीनों घटनाएं लगबग उसी काल खंड में होती है जब घटभंदन की राजनीती का वर्चस बढ़ता है जब पिछडा वर्ग दलित वर्ग सामाजी कमजोर वर्ग अपनी आवाज उठाता है तो ये नबे का दशक बड़े उहा पोह राजनीती जिससे बड़े उथल पथल का वर्च था और उसी में सांपरदाइक तब ही आ जाती है और ये तीन घटनाएं ततकालीन राजनीती को बहुत प्रभावित करती है जिसका असर आज भी देखा जा रहा है इस दोर में आया एक दूसरा बदलाओ धार्मिक पहचान पर आधारी तराजनीती सांपरदाइक ता तो है ही सांपरदाइक ता का उदै तो इस काल में देखा ही गया लेकिन अब उसमें कुछ और कड़वाहट इस आधार पर जुड़ गई कि इस काल में हम देखते हैं कि धार्मिक पहचान के आधार पर जो राजनीती शुरू हुई वो इसी काल में हुई और इसके दूर गामी परणाम होते हैं जनता पार्टी जो 1980 में बिखरती है उसके बाद जनसंग सामने आता है तो जनसंग भारती जनता पार्टी के रूप में सामने आती है भारती जनता पार्टी ने हिंदू राष्टवाद हिंदुत के तत्वों पर थोड़ा ज्यादा जोर देना शुरू किया हिंदू राष्टवाद और हिंदुत्व के तत्व। तो भारती जनता पार्टी के उदै के साथ हम देखते हैं इस तरह का एक बदलाओ और उस बदलाओ में वह हिंदुत्व और हिंदू राष्टवाद पर ज्यादा जोड़ देता है। भारती जनता पार्टी का जो विचार है उसमें उसके अनसार भारत का नागरिक वई हो सकता है जो भारत भूमी, भारती स्वंस्कृति, भारती परंपराओं के प्रती अश्रद्धा रखता हो। भारती परंपराएं भारत भूमी भारती स्वंस्कृति पर शद्धा रखने वाला ही भारती नागरिक हो सकता है ये भारती जनता पार्टी की सोच है और ये वही काल है जब भारती जनता पार्टी भी धीरे धीरे अपनी पैट बढ़ाती है अपनी पहुंच अपना जनाधार बढ़ाती है और उसके सीटों की संख्या में धेरे धेरे विकास होता है सन पच्चासी के समय तलाक शुदा शाह बानो उसके मामले में सर्वोच अदालत ने शाह बानो को भूत पूर पति से गुजारा बत्ता हासिल करने का दिकार दिया ये एक बड़ा प्रसिद्ध केस है शाह बानो का केस है गुजारा बत्ता करने के लिए शाह बानो को शाह बानो के पक्ष में नियाले निर्णा देता है और कहता है कि इसके पूर पति द्वारा इसे गुजारा बत्ता दिया जाना अवश्यक है नियावचित है लेकिन पुरातन पंथी मसल्मान मुस्लिम समधाय जो पुरानी परंप्राओं पे चल रहा था वो उसका विरोध करते हैं इस फैसले का विरोध करते हैं नियाले के इस फैसले का विरोध करते हैं और विरोत करने का आधार उनका रहता है Muslim Personal Law उनका जो अपने समाथ का जो अपना कानून है उसके आधार पे शाह बानों को भत्ता दिये जाने का पूर पती द्वारा भत्ता दिये जाने का तीवर विरोध इस मुस्लिम समदायों द्वारा होता है जो थोड़े कट्टर पंथी थोड़े पिराने विचारों वाले हैं एक और जहां मुसल्मानों द्वारा तर्वच ने आले के इस निर्णे का विरोध हो रहा था और इसे उनके धार्मिक मामलों में दखल के रूप में बताने का प्रयास किया जा रहा था वहीं तत्कालीन कॉंग्रेस सरकार उसने मुसलिम महिला अधिनियम नाम से एक नियम पास किया मुसलिम महिला अधिनियम 1906 जिसका सम्न्ध तलाग से जुड़ अधिकारों के तख़त था इस अधिनियम के द्वारा सरवच ने आयले के फैसले को तत्कालीन केंदर सरकार जो कॉंग्रेस की थी उसने कोड के फैसले को निरस्ट कर दिया रद्ध कर दिया अर्थाद सुप्रीम कोट द्वारा भत्ता दिये जाने के आदेश को खारिश कर दिया और गैर कानून ने बता दिया सरकार के इस फैसले का सरकार के इस कदम का सरकार के इस बिल का भाजपा सहिद बहुत सारे संग्ठोंनों ने विरोध किया और उन्हें ऐसा लगा कि सरकार मुस्लिमों का पक्ष ले रही है कांग्रेस सरकार जो है वह अलप संख्यक का पक्ष ले रही है इसी दौर में जब इस तलाक के मुद्दे को लेकर शाह बानो केस को लेकर पूरे देश में दोनों समधायों के बीच एक तरीके से तनाओं बढ़ रहा था उसी दौरान एक और घटना होती है और वह घटना है बाबरी मस्जित का विद्धुवन्स इस दौर में अध्या का जो विवादित एक धाचा था जिसे बाबरी मस्जित के नाम से जाना जाता है 1992 में उसे कार सेवकों द्वारा तोड़ दिया जाता है कार सेवक किने कहते हैं ऐसे लोग जो धर्म के नाम पर स्वायमेव कुछ सेवा करने के लिए सामने आते हैं धर्म के नाम पर बिना किसी अपेक्षा के स्वायमेव सेवा करने के लिए सामने आने वाले लोगों को कार सेवा कहा जाता है तो इस पिकार कार सेवा को का एक जुंड अध्या में उस विवादित धांचे की और बढ़ता है जिसे बाबरी मस्जित कहते हैं और जो बहुत अनेकों वर्ष पुराना सा धांचा और उसे तोड़ देते हैं बाबरी मस्जित के बारे में ऐसा कहा जाता है कि यह जगह वही है जहां पर उनके देवता श्री राम चंडर का जन्ब हुआ था राम जन्ब भूमी लेकिन मुगल शासक बाबर के कोई सुपह सालार थे मीर बाकी जिसने इस जगह मस्जित बना दी और इस प्रकार एक विवाद खड़ा हो गया राम जन्ब भूमी के इस थान पर मस्जित का बनाया जाना हिंदूों को नागवार गुजरा और जब ये बात सामने आई तो मामला कोट में चला गया कोट में मामला एक तरफ लंबित और दूसरी और यहां बाबरी मस्जित को कार सेवकों ने धाहा दिया 1992 में और इस पकार उनके द्वारा किसी धर्म विशेश किसी समधाय विशेश के द्वारा धाचे को धाहने का एक दुष्परिणाम यह हुआ कि दूसरे धर्म समधाय के द्वारा इसे अनिता लिया गया और इस पकार दोनों समधायों के बीच में जो धार्मिक आधार पर जो तनाओं शाह बानो केस और इसके आस्मा वो बर्सा चला गया और कई बार तो इसमें सामप्रदाइकता का रूप मिलिया बाबरी मस्जित जब धाहे गई बाबरी मस्जित के जब तोड़ा गया तो पूरे देश में कई जगा धर्म आधारित दंगे हुए जिसे हम सामप्रदाइक दंगे कहते हैं और इसके चलते भाजपा सरकार को स्टीफा देना पड़ा कई जगा भाजपा भारती जनता पार्टी की सरकारों को बर्खास किया केंदर सरकार ने और राश्पती सासन लागू किया ये कहते हुए कि इन राजपास करके राश्पती शासन लागू कर लिया और इस प्रकार इन राजपास की शासन व्याजपा को एक तरीके से अपने हाथ में ले लिया इस घटना के बाद सामपरदाइक सौहार्द के लोक तंत्रिक माहौल में कई दफ़ा बड़ी चुनोती आई एक और लोक तंत्र की जड़ों को मजबूत हों करने का प्रयास और दूसरी और सामपरदाइक ता की आग जब तब भड़ा कुटती थी तनाओं बढ़ रहते और लोक तंत्र में जहां सर्वधर्म समभाव की भावना रहती है लोक तंत्र जहां पर सब लोग समान द्रिश्टी से देखे जाते हैं धर्म निर्पेक्षता या पंथ नित्वेक्षता जहां पे शासन किसी के भी धार्मिक मामलों में दखल ना देने की गैरंटी देता है वहाँ पर इस तरीके की घटनाएं होना एक बहुत चिंता का विशा बन गया और हमारे लोक तंत्र के लिए भी खत्रा हो गया अध्या में जो विवादित धांचा था जिसे बाबरी मस्जिद कहते हैं उसके विध्वण्स की टाइम लाइन को भी थोड़ा हम समझने की कोशिश करें कि किसके बाद घटना करम कैसे आगे बढ़ता गया सबसे पहले तो जो संगठन था जो इस विध्वण्स के लिए एक तरीके से जिम्मेदार माना जाता है उसने राम मंदर के निर्माण का समर्थन करते हुए दिसंबर बानिबे में एक कार सेवा का आयोजन किया और कार सेवा अर्थाथ एक ऐती वालेंटरी सेवा जैसा मैंने बताया है कि जिसमें स्वयमेव अपनी शारीरिक शम्ता से आर्थिक शम्ता के अनुसार किसी कारे में मदद करना तो दिसमबर 92 कार सेवा का आयोजन किनके द्वारा संगठन जो राम मंदिर के निरमार का समर्थन कर रहा था राम भक्तों के से यह आवहान किया गया कि वे राम मंदिर के निरमाण में श्रमदान करें तो यहां पर कार सेवकों से मूल तह श्रमदान की अपेकशा थी और इन संगठों ने श्रमदान कानरोट किया जिसके तहट उद्येश यह था कि अपनी शारीरिक मेहनत से जो ढाचे को बनाने में जो लेबर लगेगा उसमें योगदान करें सुप्रीम कोड का ऐसी स्थिति में राज सरकार को एक आदेश आता है कि जो विवादित धाचा है उसकी सुरक्षा का पूरा इंतिजाम करें कहीं ऐसा ना हो कि यह धाचे को किसी तरह का नुकसान पहुँचाया जाए संभावता सुप्रीम कोड को ऐसा अंदेशा था या ऐसी संभावना से बचने के लिए ऐसी संभावना को हटाने के लिए कि कहीं यह धाचा न ढढ़ जाए धाहा दिया जाए उसने राजिस सरकार को या देश दिया कि इस धाचे की सुरक्षा के समचित उन्तिजाम करें च्छे दिसंबर आता है च्छे दिसंबर 1992 और देश के विवन भागों से लाखों की संख्या में लोग आ जाते हैं अध्या में और ऐसा कुछ होता है घटना करम कि उस भीड में अचानक एक जोका आता है और उसके प्रभाव से उसके वजन से ये मस्जिद जो है वो गिर जाती है मस्जिद को गिरा दिया जाता है जैसे मस्जिद के विद्वन्स की मस्जिद के गिरने की खबर फैलती है पूरे देश में एक तरह का तनाव हो जाता है सामपरदाईक तनाव की स्थिति निर्मित हो जाती है और देश के कई भागों में दो मतों के धर्माव लंबियों के बीच में जड़प होती है बहुत चुनोतियों का सामना करना पड़ा ये दशक जो है 1990 से 2000 ये दशक बड़े तनाओं के दशक थे इसी काल में इसी दौर में 2002 में एक और घटना होती है और वह है गुजरात में धार्मे का धार पे बटे हुए दो समधायों के बीच में कुछ इस तरह के हिंसक टकराव होना जो विश्व में हमारी एक तरीके से हमारे लिए बड़ी अजीव इस्थिती पैसा कर देता है लोग तंत्र के उपर ही बहुत बड़ा खत्रा था और वो घटना क्या थी गुजरात का गोधरा स्टेशन रेलवे स्टेशन यहां पर अध्या की ओर चे आ रही एक ट्रेन उसकी बोगी में जिसमें कार सेवक बैठे हुए थे उसमें आग लग गई इस आग लग गई की बात को लेकर बहुत संशा है बहुत विवाद है सचाई यह कि इस घटना में संतावन लोग जो उस बोगी के अंदर थे उनमें से संतावन लोग जल के मर गए चूंकि एवध्या से आ रही थी कार सेवकों की थी इनकी संख्या किसी एक विशेज धर्म समधाय की थी बहुलता थी सभी लोग एक ही धर्म के थे और चूंकि यह लोग अध्या से आ रहे थे कार से वक्ते ऐसा अंदेशा था कि संभवता दूसरे समधाय के लोगों ने आग लगाई है और इस प्रकार एक धार्मिक रंग इसको दिया गया संप्रदाइक ताकि आग इतनी भड़क गई कि बाद में हज्जारों लोग इसमें मारे गए संप्रदाइक दंगे पूरे गुजरात में हुए जिस बदलाओ की हम चर्चा कर रहे हैं इस काल में किस तरह के बदलाओ आए हम इन बदलाओं को एक तरह से हम चार भागों में बाट सकते हैं पहला बदलाओ उत्तर प्रदेश में भाज़पा सरकार को केंद्र ने बरखास किया दूसरा उत्तर प्रदेश के मुख्य मंतरी के खिलाफ नियाले की औमाना का मुकदमा दायर हुआ तीसरा बदलाओ जो राम जन भूमी के परिप्रेक्ष में हुआ या बाबरी मस्जित के घटना करम के बाद हुआ वह था केंद्र द्वारा जाच आयोक की निक्त किया जाना और चोथा है भाज़पा ने आधिकारिक तोर पर घटना के लिए अफसोस जताया ये चार बदलाओ अपने अपने तई भारत की राज़णीति को प्रभावित करते हैं सरकार के बदलने से सरकार के बरखास होने से नहीं सरकार आती है बलकि नहीं सरकार आने से पूर्व राष्टपति शासन लागू होता है और इस पकार केंद्र हावी हो जाता है और वहीं दूसरे राजियों में भी भाजपा की सरकार को बर्खास कर दिया जाता है केंद्र के द्वारा एक एक करके और इसकी शुरुआत भाजपा से होती है इसलिए ये पहला बदलाओ बुला जाएगा नियाले की आउ मानना वह तो नियाले से संब्दित था भाजपा के द्वारा आधिकारे के तोर पर इस घटना के लिए माफी मांगना अफसूस जताना इसने भी एक राजनीतिक बदलाओ की और रिक्षारा किया अब जो बिन्दु है केंदर द्वारा जाच आयोक की नियुक थी इसकी जाच की परनिती करना इसकी जाच की का जो दारा था वह किस बात का था कि इन्हें ये देखना था कि ऐसी क्यास्थिति निर्मित हुई जिसके कारण मस्जिद को विध्वन्ष कर दिया गया जिसकी परनिती मस्जिद के विध्वन्ष के रूप में हुई इस बदलाओं के घटना करम में इस बदलाओं के वो मौलिक प्रश्ण क्या है बहुत महत्पूर्ण मसलों पर अधिकतर दलों के बीच एक सहमती बनी है आम सहमती जिससे हम कह सकते हैं एक बदलाओं ऐसा है एक दौर ऐसा भी चला जब सब में सहमती रही हो और वो सहमती किन मुद्दों पर है इनको थोड़ा सा हम समझ लें और वे हैं मूलिक वो चार मुद्दे जिन में से पहला है आर्थिक मुद्दा यदि मैं आम सहमती की बात कर रहा हूं तो इसका मतलब यह है दल कोई से भी हो दल किसी भी विचार धारा के हो उनकी राजन्यतिक सोच कुछ भी हो लेकिन इन चार बिंदों पर एक मायने में सभी दल सहमत है पहला बिंदु है नई आर्थिक नीटी पर सहमती नई आर्थिक नीटी अर्था न्यू एकोनॉमिक पालिसी NEP NEP से तातपर क्या है जो 1991 के बाद नर्थिमराओ के शासन में जो उदारवादी नीटी अपनाई गए आर्थिक उदारी करन की प्रक्रिया उस पर मोटा मोटा सभी राजन्यतिक दल सहमत है सभी राजन्यतिक दल इस नीटी के पक्ष में हैं ये एकमत होना इनके लिए जरूरी था भारत की आर्थिक विकास के लिए ताकि व्यापारी वर्ग को कॉपरेट सेक्टर्स को ये मैसेज जाए कि ये आर्थिक नीटी जो है वो लंबे रहने वाली है सरकारों के साथ ये नहीं बदलेगी यद्य पर अभी भी कुछ छोटे मोटे दल ऐसे हैं जो इसका कभी कभी विरोध करते लहते हैं लेकिन अधिकतर दलों का मानना है कि नई आर्थिक नीटी से देश का विकास होगा देश सम्रिद होगा और भारत विश्व की एक आर्थिक शक्ति तभी बन सकता है जब वह नई आर्थिक नीटी को और मजबूत बनाए और बढ़ावा दे दूसरी बात जिस पर सब में सहमत ही है वह है पिछडी जातियों की राजनीती पिछडी जातियों के लिए राजनाटिक और सामाजिक रूप से प्रयास करना हूँ कमों बेश सभी राजनाटिक दल इस बात पर सहमत है कि भारत में यदि सच में लोक तंत्र इस्थापित करना है भारत में यदि वास्तों में समानता के अधिकार को धरातल पर लाना है तो यह आवश्यक है कि हम सब इस बात पर सहमत हों कि हम सब को पिछड़े वर्ग के सामाजिक आपेक्षा हैं उससे पूरा करें राजनिटिक डलों ने अपनी पहचान समझ लिया है, कि पिछरी जातियों का सामाजिक और राजनिटिक उथ्थान ये समय की जरूरत है, समय की दरकार है, इसी के कारणा सभी राजनितिक डल, शिक्षा, बिरोजगारी इसको लेकर पिछले वर्गों के लिए सीट के आरक्षन के पक्ष में है चाहे वो शिक्षा के मामले हो चाहे वो रोजगार के मामले हो वहाँ पिछला वर्ग के आरक्षन के लिए मोटा मोटा सभी राजनीतिक दल सहमत है और इसलिए इस आरक्षण की सततता तब से बनी हुई है जब से इस तरह के आरक्षण का प्रावधान किया गया है राजनीतिक दल ये भी सुनिश्चित करने के लिए तयार हैं कि अन्य पिछडा वर्ग को भी सत्ता में हिस्सेदारी दी जाए तो पिछडा वर्ग अन्य पिछडा वर्ग राजनीतिक दिष्ट से पिछले तब के इनके प्रयास के लिए भी सभी राजनीतिक दल सहमत है तीसरा मुद्दा जिसपे सभी दल सहमत है वह है शासन में प्रांती दलों की भूमिका को सब स्वीकार करते हैं अर्थात भारत एक देश है भारत में संगवाद है भारत की जो राजनितिक या शासन व्यवस्था है वा संगी व्यवस्था है उसमें खेत्री वाद को उसमें राज्यों के दलों को भी उतनी ही अहमियत दी जाया जितनी राश्टी दलों को और इसलिए राष्टी दल ये स्विकार करते हैं कि देश की शासन व्याउस्था में देश की सत्ता प्रणाली में प्रांती दल और राष्टी दल जैसा भेद अबना किया जाए इनके बीच में किसी तरह का ऐसा ऐसी सोच ना हो कि प्रांती दल छोटे होते हैं समय दर समय गतीस वर्षों में इन प्रांती दलों ने अपनी अहमियत को महसूस करा दिया है और जैसा मैंने बारं बार कहा है केंदर में सत्ता में आने के लिए इन राष्टी दलों को इन छेत्री दलों की लाठी का सपोर्ट लेना पड़ा है तो इसलिए मुटे मुटे अब सभी दल इस बात पर सहमत है के प्रांती दलों की भूमिका उतनी अहम है जितनी की राष्टी दलों की और इसलिए राष्टी दल और प्रांती दलों के बीच में जो अंतर है समझ का अंतर प्रांती दल को एक मत छोटा दल नहीं माना जाए ये जो अंतर है ये कम हो गया कम होता जा रहा है जो बड़ी अच्छी बात है हमने इसी अध्याय में देखा कि प्रांती दल केंदी सरकार में साजेदारी कर रहे हैं गड़बंदन की राजनीती में बहुत महत्पूर्ण रूट से जुड़ हुए हैं वर्तमान अंडिये सरकार में जिसे हम भारती जनता पार्टी के नेत्रित वाली सरकार मानते हैं उसमें भी 30 से ज्यादा दल जो खेतरी स्तरपन हैं उनका उनकी सहभागिता है और इन दलों ने पिछले 20 सालों में देश की राजनीती को बहुत महत्पूर्ण दिशादी है देश की राजनीते में बहुत महत्पूर्ण भूमिका नभाई है इस तीन बातों पर सहमती आम सहमती के बाद चौथी और अन्तिम बाद जिस पर सहमती है और वह है विचार धारा के बदले क थारे सिध्धी पर जादा दोर विचार धारागत्ष सहमति के बिगार राजनयतिक गठ जोडुम। ये बहुत रहाएं बिंदु है। और ऐसा करने में किसी तरह की आपत्ति, किसी तरह की गलत भावना नहीं। यदि ऐसा होता है तो नियूनितम, मिनिमम कॉमन प्रोग्राम, नियूनितम साजह कारकरम के तहट सरकार चल सकती है। तो ऐसे यदि प्रयास होते हैं तो इसे गलत न समझा जाए, यह साहमती भी सभी राजनीतिक दलों में अब हो गई है। इसाल के लिए दिकतर दल भाजपा की हिंदुत्व की विचारधारा से सहमत नहीं हैं लेकिन वे दल भाजपा के साथ गडवंदन में शामिल है। यह एक उदारन है कि भाजपा की हिंदुत्व की विचारधारा जो उसकी मुख्य विचारधारा है उससे भले सामत नहीं हो। लेकिन भाजपा के साथ सत्ता में शामिल होना ज़्यादा महत्पूर्ण है। ऐसा सोचते हुए उन्होंने हिंदुत्व की विचारधारा को अंदेखा करते हुए भाजपा के साथ एक तरीके से गड़बंदन किया है। कि गड़बंदन पांच साल चलता है। ऐसे गड़बंदन से भी सरकारें पांच साल चलती हैं। बारम बार चुनाओं से बचा जा सकता है। नियुनितम साज़ा कारकरम के तहट कम से कम कुछ आधार भूत कारें किये जा सकते हैं। आद यादे। तो ये चार आम सहमतियों के बिंदु है जिस पर लगवक सभी राजनीतिक दल सहमत हैं। ये सब महत्पूर्ण बदलाओ हैं और आने वाली जो राजनीती है इनी बदलाओं के इरदिगर्द गूमेगी इनी बदलाओं के दाएरे में आगे आएगी मुख्य राजनीतिक दल जो हैं वो कुछ एक मसलों पर सहमत हैं गरीबी विस्थापन नियुनतम मजदूरी आजीविका और सामाजिक चरक्षा के मामलों में जन आंदोलनों के जरिये यह राजनीतिक एजेंट की रूप में सामने आ रहे हैं यह अंदोलन राज्य को उसकी जिम्मेदारियों के प्रति सचेत कर रहे हैं यह भी एक आमसामति का मुद्दा है आमसामति की बात है कि जन आंदोलन जो हैं वो एक तरीके से एजेंट हैं सरकार को दिशा देते हैं सरका लोग जाती लिंग वर्ग और ख्षित्र के संदर में नियाय तथा लोग तंत्र के मुद्दे उठा रहे हैं इसलिए हम कह सकते हैं कि भारत में लोग तांत्रिक राजनीती जारी रहेगी हम कह सकते हैं कि लोग तांत्रिक राजनीती और मदबूत हुई है नए सामाजिक खेत्री दल सामेंगे हैं और इनकी बढ़ती भूमिका नए राजनीतिक डलों नए खेत्री पार्टियों जन अंदोलनों की बढ़ती भूमिका को चिंता के रूप में इन दलों को नहीं देखना चाहिए राश्टी दलों को या सरकार को ये मानना चाहिए कि ये सब जो हो रहा है चाहे खैत्री दलों का उजभाव, जन अंदोलनों का बड़ता प्रभाव और इसके साथ-साथ ने सामाजिक वर्गों का उजभाव ये सब भारती लोक तंतर के लिए खत्रा नहीं, बलकि लोक तंतर की एक जरूरत है, लोक तंतर की मजबूती के लिए आवश्यक है लोकतांत्रिक व्यवस्था याने ऐसी व्यवस्था जिसमें सभी पक्षों को सभी लोगों को सभी पहलूओं पर अपनी बात रखने का अपने विचार रखने का अपनी बात मनवाने का मौका मिले और ये तभी संभव है जब हम खेतरी पार्टियों को विबिन समाज के विबिन तबके के लोंगों को और साथ ही जन आंदूलनों के जरीए रैलियों के जरीए अपनी आवाज उपर तक पहुँचा सकें और सरकार को इस बात के लिए विवेश कर सकें कि वह इस आवाज को सुने और उप्योगी या उचित कारवाई करे यहीं लोकतंत्र की सफलता है और यहीं लोकतंत्र को मदबूत बनाता है